One piece manga chapter 1055 का स्पॉइलर आ चुका है और ये जो स्पॉइलर था ना भाई, एज ए शैंक्स फैन बहुत ज़्यादा खुश हूँ और अगर तुम सब भी शैंक्स के फैन हो तो मुझे मालूम है तुम सब बहुत ज़्यादा खुश होगे। वैसे ये वाला जो स्पॉइलर आया है इसको रीड करने के बाद ना बहुत सारे लोगों के मन में जो है बहुत ज़्यादा डाउट भी पैदा हुआ है और बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा है कि शैंक्स ने कॉन्करर हाकी यूज किया है। अब उसने किया है या नहीं किया है वो मैं डिटेल में बताऊंगा आगे इस वीडियो में, तो यार इस वीडियो का ध्यान से देखो और एंजॉय करो। सबसे पहले बात करते हैं इस वीडियो के टाइटल की, जो कि होने वाला है न्यू एरा। और मेरे हिसाब से ये जो ओडा ब्रेक के बाद आ करके इस तरह के जो टाइटल्स दे रहा है भाई मजा आ रहा है। जैसे पिछले वाला टाइटल था फ्लेम एम्परर, ऐसा ही कुछ था, और ये वाला है न्यू एरा, और इसके बाद पता नहीं कौन सा टाइटल होगा, मुझे जानना है। सबसे पहला जो स्पॉइलर है, मोमोनोस्के जो है यामाटो को रोकता है उन दोनों के फाइट के बीच में आने से, बिकॉज वो अब वानो का शोगुन बन चुका है, तो अब उसका ये सबसे पहला प्रायोरिटी बनता है कि वो अपने कंट्री की रक्षा खुद करे। ये काम वो काइडो के साथ क्यों नहीं लड़के किया? शायद लूफी उसके पीछे खड़ा है, इस वजह से उसको भी अंदर से मतलब चौड़ महसूस हो रहा है कि वो किसी से भी लड़ सकता है। अगर हार गया तो क्या हुआ, यामाटो, अगर यामाटो भी हार गई तो क्या हुआ, लूफी है ना, ऐसा ही सीन है। वैसे इस बार ये बंदा थोड़ा कुछ ढंग का काम किया है, मतलब इससे पहले भाई उसको एक नंबर का डरपोक टाइप दिखाया गया था, पर अब इसमें थोड़ा बहुत कैरेक्टर डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रहा है ओडा के तरफ से, तो मैं मोमोनोस्के को आगे देखने के लिए एक्साइटेड हूँ। Next spoiler, Momonosuke versus Green Bull, जहां पर मोमोनोस्के जैसे तैसे बोलो ब्रीथ यूज कर लेता है। अब वो देखो इस चीज को वो मास्टर नहीं किया है, वो जैसे तैसे करके यूज कर लेता है। अब इससे क्या उसको डैमेज पहुंचता है? तो हाँ, रियो क्योग्यू को डैमेज पहुंचता है, अपने आरामाकी को जो है डैमेज पहुंचता है, पर वो सेकंड बार के लिए तैयार रहता है। अब देखो ग्रीन बुल इतने टाइम से ना मजाक मजाक में फाइट कर रहा था, वो सीरियस नहीं हुआ था, और जैसे ही वो सीरियस होने का विचार अपने दिमाग में लाता है उस वक्त वो कुछ ऐसा चीज सेंस करता है जो कि मेरे हिसाब से इस फाइट के बीच में उसको सेंस नहीं करना चाहिए था। शैंक्स का कॉन्करर हाकी, और वो उस कॉन्करर हाकी को सेंस करने के बाद वो उस जगह को छोड़ के चल जाता है। प्लस उसे ये भी रियलाइज होता है कि जो रेड हेयर पायरेट्स है वो वानो के आसपास ही कहीं पर है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों के मन में एक बार डाउट ये पैदा हुआ है कि शैंक्स ने यहाँ पे कॉन्करर हाकी यूज किया है, जो कि मैं तुम सबको क्लियर कर दूं ऐसा कुछ नहीं है। देखो शैंक्स का हाकी जो है ना कुछ इस टाइप का है, वो भाई उसके अंदर से निकलता है, और जो लोग कॉन्करर हाकी यूजर्स नहीं है वो सब तो इसके सामने आने से ही बेहोश हो जाते हैं। बट ग्रीन बुल का विल बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। साथ ही साथ शैंक्स ने यहाँ पे कॉन्करर हाकी यूज नहीं किया, एक्चुअली में शैंक्स और ग्रीन बुल पहले भी मिल चुके हैं। जैसे लूफी और शैंक्स पहले मिल चुके हैं, किड और शैंक्स पहले मिल चुके हैं, भले फाइट के दौरान मिले हैं लेकिन मिल तो चुके हैं। तो क्या है ना, शैंक्स अगर इनके आसपास हो तो ये लोग उसकी हाकी को सेंस कर सकते हैं, वरना अगर शैंक्स यहाँ पे कॉन्कर हाकी यूज करता ना भाई, स्पॉइलर के फाइनल में ना ये लिखा रहता वानो के लोग धीरे धीरे बेहोश हो रहे हैं, क्योंकि तुम सबको पता है शैंक्स एक योंको है प्लस उसका कॉन्कर हाकी किस लेवल का है। भाई देखो शैंक्स जब भी एंट्री लेता है जबरदस्त वाला कॉन्कर हाकी मार के एंट्री लेता है, पर इस बार बस उसका हाकी सेंस किया जा रहा है। और एक एडमिरल भाई अपना फाइट छोड़ के वो उस जगह से चल जाता है बस शैंक्स का प्रेजेंस को सेंस करके। मतलब यहाँ पे क्या ही बोलूं भाई, ये इतना ज्यादा मिस्टीरियस है। और अब जा करके ओडा अपना ट्रम्प कार्ड निकाल रहा है। और हाँ, आने वाले टाइम पे अगर शैंक्स का ऐसे ही पावर थोड़ा थोड़ा ओडा दिखाते गया और जिस दिन चैप्टर में शैंक्स को फुल पोटेंशियल पे दिखा दिया ना भाई, उस वक्त तो one piece का चैप्टर तो किसी और लेवल पे चल जाएगा। इसके बाद जो सुकियाकी है वो रॉबिन और लॉ को एंसेंट वानो की गहराइयों में ले जाता है, जहां पर रोड पॉनिक्लिफ है। साथ ही साथ वो ये भी बताता है कि ये वाला वानो जो अभी का करंट है वो कैसे करके बना। अब देखो मैं सिंपली बता देता हूँ हुआ क्या, समुंदर का जो लेवल है, सी लेवल, वो धीरे धीरे ऊपर आने लगा, जिस वजह से आइलैंड धीरे धीरे डूबने लगा। और यही वो रीजन है कि जो वानो पहले के जमाने में जितना बड़ा हुआ करता था आज के टाइम पे उतना है नहीं, क्योंकि सी लेवल बढ़ चुका है। बस खत्म। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट स्पॉइलर में हमें पता चलता है जो स्ट्रॉ हैट का जो पूरा का पूरा गैंग है वो लोग पार्टी कर रहे हैं, अभी भी पार्टी कर रहे हैं रॉबिन को छोड़ के, because वो पॉनीक्लिफ में ज्यादा परेशान है। अब इसके बाद फाइनल स्पॉइलर जहां पर हमें यह बताया जाता है the chapter ends with Luffy and other character sensing Shanks haki. साथ ही साथ किड जो है इस चैप्टर में अपीयर नहीं हुआ है। और हाँ एक और बात, यहाँ पे और भी लोग हैं जो शैंक्स की हाकी को सेंस नहीं कर पाते। इसका सबसे बड़ा रीजन मैंने स्टार्टिंग में ही दिया जब मैंने शैंक्स का हाकी के बारे में बताया। भाई जो लोग उससे मिल चुके हैं ना वही लोग उसके हाकी को सेंस कर पाएंगे और बाकी कोई भी कैरेक्टर सेंस नहीं कर पाएगा। साथ ही साथ शैंक्स ने यहाँ पे अपना कॉन्कर हाकी नहीं रिलीज किया, वो कॉन्कर हाकी नहीं मारा जैसे लूफी या बाकी के कैरेक्टर्स किसी को लेटाने के लिए यूज करते हैं, ये वाला चीज यहाँ पे शैंक्स ने यूज नहीं किया। जो लोग शैंक्स से मिल चुके हैं वो लोग शैंक्स की हाकी को बस सेंस कर पा रहे हैं, वरना भाई शैंक्स अभी आधा वानो कुनी को बेहोश कर चुका होता। बात करूं ब्रेक की तो यार नेक्स्ट वीक भी ब्रेक नहीं है, मतलब हमें नेक्स्ट वीक भी मांगा चैप्टर देखने को मिलेगा। 1056 भी हमें बिना ब्रेक के मिलने वाला है, तो यार इसके लिए भी बहुत ज्यादा खुश हूं मैं। खैर देखते हैं शैंक्स आगे क्या करता है, वो बार्तोलोमियो का गला काटता है या फिर हाथ पैर काटता है, मैं वो चीज देखना चाहता हूं। और हाँ शैंक्स के ऊपर भी आने वाले टाइम पे वीडियो हम लोग बनाएंगे और मेरे न्यू वीडियो का वेट करना मत भूलना। साथ ही साथ चैप्टर का भी वेट करो। और तुम सबका क्या मानना है कमेंट बॉक्स में अपना राय देना मत भूलना। वीडियो पसंद आया लाइक मारो यार, इस चैनल पर नए आ गए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं ऐसे वीडियोस बनाता रहूंगा। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।